नमस्कार उत्तरप्रदेश की खबरों में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ शिखामेर उत्तरा रुख करते हैं खबरों की ओर लकनों के हजरत गंज स्थित गांधी प्रतिमास्थल पर किसानों ने सरकार के खिलाब विरोध प्रदर्शन किया बताते चले कि गांधी प्रतिमास्थल हजरत गंज में भारती किसान यूनियन संगिठेन के दौरा गांधी प्रतिमास्थाल पर सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया गया बतादे कि किसानों की मांग है कि नौ किसानों को ततकाल रिहा करें नहीं तो किसानों की द्वारा देश व्यापी प्रदर्शन किया जाएगा वही इस प्रदेर्शन के दौरान नारास किसानों ने पीम मोदी और सीम योगी का पुतला भी फूका पीम मोदी और सीम योगी के खिलाफ नारे बाजी की पुतला फूका गया और नौ किसानों को जल्द से जल्द रिहा करने की मांगी गई है गांधी प्रतिमास्थल पर किसानों ने जमका प्रदेशन किया तस्वीरे सामने आ रही हो साथी उन्होंने कहा कि अगर उनकी मांगे नहीं मानी गई तो प्रदेशन को और बढ़ाया जाएगा नौ किसानों की जल्द से जल्द रिहाई की मांग की गई है किसानों के दौरा अगो बता देगे लखनों के हजरत गंज इस्तित गांधी प्रतिमास्थल पर किसानों ने सरकार की खेलाफ विरोध प्रदर्शन किया है गांधी प्रतिमास्थल हजरत गंज में भारत किसान यूनियन संगठन के दौरा गांधी प्रतिमास्थल पर ये विरोत प्रदर्शन किया गया नौ किसानों के ततकाल रिहा करने की मांग की गई है वहीं किसानों के दौरा देशिवापी प्रदर्शन किया जाएगा और इस देप्रेडर्शन की दोरान नारास किसानों ने पियम मोदी, सीम योगी का पुतलफू का जिम कर नारे बाजी की अलीगर्ड में पिता का हत्यारा बेटा बन गया और बेटे ने अपने ही पिता की गोली मार कर हत्या कर दी बता दे कि पूरा मामला जुला अलीगर के थाना महुआ खेड़ा में इस सित गाउं मुसेपुर्ग जलाल का है जहां पर बेटे और बाप में जमीनी विवाद को लेकर काफी लंबे समय से विवाद चल रहा था जिसको लेकर काफी बार पनचायते हुई मामले को सलजाने का प्रयास किया गया लेकिन आज फेरे एक बार सुला समझौते की बात करते हुए पिता के दोरा पनचायत रखते हुए बेटे को भी बुलाया गया पंचायत के दौरान ग्रामीन और असपास के लोग सहीत रिष्टेदार भी मौजूद थे जहां पर सरेयाम पंचायत में पिता की बात से आक्रोशित होकर बेटे के दौरा पिता के सीने में गोली दाग दिगए गोली दागने के बाद ही इलाके में हरकम वो मजग गया जिसके बाद आरोपी बेटा मौके से फरार हो गया इलाज के दौरान गायल सुनील कुमार ने जिलाज चिकत साले में दम तोड़ दिया जमीनी रंजिश के कारण बेटा सूरज सिंग ने अपने पिता सुनील सिंग तोड़ को गया ए इलाज के लिए पिता को अस्पताल भीजा गया है जहां पर अभी सुना प्राफ्टी हो गई है जख को पोस्वाटम के लिए भीजा जा रहा है अभीुप सूरज सिंग तूमर को गिरफा थाना शिकोषबाद के हिंदलेंट के पास बदमाशों ने लूट की वारदात को अनजाम दिया बाइक सवार बदमाशों ने मारपीट कर लूट की वहीं पीड़ित दौरा विरोध करने पर बदमाशों ने गोली चला दी जगटना में एक व्यक्ति घायल हो गया है सूचना पर पहुंचे पुलिस ने घायल को हॉस्पिटल में भरती कराया और मामले की सक्त कारिवाई के आदेश भी दिये यह थाना सी वहावाद में एचार मेनेजर में बजाज लैंप में करुटा है वेब हॉप तो फिरोजबाद से एक खबर सामने आई है जहां लूट पार्ट के दोरान जम कर हाता पाई भी हुई जिसके बाद घायल भी हो गया व्यक्ति क्योंकि उसे गोली मार दी बदमाशों ने फिरोजबाद थाना शिको क्या आदेश भी दे दिये हैं आपको बता दे कि लूट का जब विरोध कर रहा था पीड़ व्यक्ति तो बदमाशों ने उस पर गोली चला दी जिसके बाद गंभीर रूप से युवग्धायल हो गया है संभल उत्ते प्रदीश 2022 विधासभा चुनाओं से पहले सभी राजनीतिक दलों ने अपने अपने स्तर से तयारिया शुरू कर दी है राश्रिय लोगदल का गड़ कही जाने वाली पश्यमी उत्तप्रदीश में 2019 के लोग सभच उनाओं में रालोध सुप्रीमो चौधरी अजीज सिंग को भाजपर से मिली करारी हार के बाद एक बाद राश्रिय लोगदल पश्यमी उत्तप्रदीश में जमीन तलाश ने सम्मेलन आयोजित किया इस सम्मेलन में रालोध से जुड़े सभी जातियों के सम्माने तरलोगों को आमंतरत किया गया वेभिन पार्टियों ने जाती के अधार पर सम्मेलन आयोजित करना शुरू कर दिया है वहीं रालोध के राश्रिय अध्यक्ष जैन तचौधरी ने सीतापुर के हर गाओं थाना छेतर के अंतरगत हर गाओं ने इसे अपना कार निप्टा कर घर जा रहे पैतिस साल के युवक की गोली मार कर हत्या कर दी गई सूचना पाकर पहुंचे पुलिस ने शब को कबजे में लेकर पोस्ट मॉटम के लिए सीतापुर भेज दिया है मिली जानकारी का अनुसार पुरानी रंजिश में हत्या की गई है युवक की उपर बुलेरो सवार हत्यारों ने तीन गोली अचला दी जसे मौके पर ही उसकी मौत हो गई हमलावर मौके से परार हो गई और थाना प्रभारी निरिक्षक हरगाओं ब्रिजेश कुमात्र पार्थी ने बताया की तहरीर मिलने के बाद मुकादमाद दर्जकर दोशियों की जल्द गिरफ तारी की जाएगी तो सीतापुर की घटना जा गोली मार कर युवक की हत्या कर दी गई है और सीतापुर भेज दिया गया शवको ओस्ट मौटम के लिए तो ये सीतापुर से घटना सामया ये थाना हर गाओ जनपद सीतापुर का ये मामला है पुरानी रंजिश की चलते तीन गोलिया मार दी गई जिसके बाद मौके पर ही युवक की मौत हो गई अब पुलिस आगे की कारेवाई में जुट कई है मौके मंतरी योग्या देतनात आज श्रावस्ती बहराईच के दोरे पर है सीम योगी के इन दोनों जगा के दोरे को लेकर सारी तैयारिया शेनिवार को ही पूरी कली गई मौके मंतरी दोपहर करीब एक बजे श्रावस्ती पहुँचे जहां दो सो इकिस करोड की एक सो तालिस पर योजनाओ का लोकारपन और शिलाद न्यास करेंगे इसके साथ ही मौके मंतरी लभारती पर योजनाओ के लभारतियों को प्रमाण पत्र भी वितरित करेंगे इडी में ही लगाई गई है मुख्यमंद्री के दोरे को लेकर सुरक्षा के पुक्ता इंतिजाम किये गए है तो श्रावस्ती और बहराईच के दोरे पर है आज सीम योगी वहीं शाम तक लखनव भी वापस आएंगे आपको बता दे कि श्रावस्ती में कई योजनाओ का लोक सारपण शिलन न्यास कर जंता को भी संबोधित करेंगे साथ ही लाभारती परेक योजनाओं के लाभारतियों को प्रमाण पत्र वित्रित करेंगों इस खबर पर हमाई साथ जादा बाद चीत के लिए समधा तो गौरब हमाई साथ लाइफ जोड़ चुड़ चुके हैं तो कर रहा है और भापर समीच्छा बेकर रहा है और खास जुनाओं के दौरा जंता को सोगार भी दे रहा है और देना भी चाहिए क्योंकि साड़े-चार साल सरकार के पूरे हो चुके हैं और यहां पर यह मांग भी है कि अपने कारों का लेखा जोका अपने जो कारकाल का जाए कि जनता का यह माना जाए कि यह सरकार बहुत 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 में अगर 2022 में सरकार को मौका मिलता है तो सरकार और बहुतर काम करेगी तो इसको देखते हुए आज मुक्मंत्री योगी नाराथ आज स्रावस्ति और ब्राइज द्वारे पर मा और योचिना की लाभारती है उनको प्रामात्य पी देंगे और उनको उपालावत लाब भी देते नजर आएंगे इसके साथ मुक्वंध्य किततर लगभा लभा करन की शिरान नागारत्य करे पही नजर आएंगे कि लगातार संगठन की बैठके भी चल नहीं है और चुनाओ बहुत दूर नहीं आपको पतादू बिनासर चुनाओ की घोषणा भी हो चुके है और माना सकता है कि जन्बरी से आचार सहीता भी लग जाएगी तो समय कुछ कारों पर लोग भी ना देती हैं तो इसको देखते ह होंगे लोकारपर भी होंगे और जन्सभा भी लगातार आयूजथ होगी और मुक्वंति साम तक लखनू में पापस भी रहेंगे जी गौर्फ जिस तरह से मैराथान बैठके और दौरे कर रहे हैं सीमयोग्या दितनात और बड़ी-बड़ी सौगाते देरे जन्ता को तो इ करें और होना भी चाहिए कि सुनाव पास में है और यही मौका है जब जन्ता से अपने संभार बढ़ा सकते हैं और जन्ता को अपने पाले में कर सकते हैं तो इसके लिए सम्मेलन भी किये जा रहा है बीजेपी भी कर रही सपा भी कर रही बसपा भी कर रही है आमाडी पार् लगातार काम कर रहा है जनता संबाद भी कर रहा है जनसभा भी कर रहा है नहीं सोगातों की जनता को डिते नजर आ रहे हैं तो आज सियमयोगी आधितनाद के दो दोरे हैं बहराईच औश्रावस्ति जहाँ पर जनता को कई परियोजनाओ की सोगात देंगे लोकारपण और शलान्यास करेंगे आपको बता दे कि मैरथान दोरे कर रहे हैं कई मीटिंगppo कर रहे हैं सियमयोगी आधितनाद क्योंकि साथी जनता को संभोधित भी करेंगे और अपने 4-4 साल के जो कारेकाल रहा है और उसमें जो भी काम करें हैं प्रदेश के लिए उसके बारे में भी बताएंगे फतेपुर जनपत के थाना चांदपुर छेत्र में खेत में मवेशी चराने को लेकर विवाद हो गया कि दो दो पक्षों में मारपीट हो गई वहीं इस विवाद में एक ही दर्दिनाक मौत भी हो गई वहीं दो लोग घायल हो गए हैं जिनको प्राथमिक उप्चार के लिए सामुदाइक स्वास्तकेंद्र में भरती कराया गया है वहीं हालत गंभीर होता दे गायलों को जिला अस्पताल रफर कर दिया गया है वोके पर पहुंचे पुलिस पूरे मामले की चान बीन कर रही है जिन्पत प्रतापगड में जिला विधिक सेवा प्राधिकरण के अंतरगा जगह जगह पर लोगों को कारिकरम के माध्यम से जागरूप किया गया है इसी कारिकरम में नगर पंचायत लाल गंज छेत्र के बैठक भी की गई कारिकरम की अध्यक्षता कर रहे अधिशासी अधिकारी सुभाष चेंडर ने कहा कि लोगों को आप उनके मौलिक अधिकारों के प्रती जागरूप किया जाए साथी साथ उन्होंने बताया कि माहिलाओ गरीब बच्चों और कमजोर वर्ग के सभी व्यक्तियों को निश्रक विदिक सहायता और सल्हा के अधिकार के बारे में जागरूप किया जाए आजादी का 75 वर्ष बीद जाने के उपलक्ष में उसे अमरत महुत्सव की रूप में मनाया जा रहा है कई सारे इसके आयाम रहे हैं विविन विभागों ने विविन तरीके से इस उपलक्ष में अपने कारिकरम आयुजित किये हैं जो हमें निर्देश प्राप्त हुए तेसास की निर्देश की हम विधिक निहिसुल्क विधिक सहायता से सम्मंधित लोगों को जागरूप किया जाएगा और इसके रूप में जगे जगे समारूप आयुजित किये जाएंगे प्रसासन दोरा ये भी निर्णे लिया गया कि प्रतेक व्यक्ति तक पहुचा जाएगा और उस व्यक्ति को उसके मौली का धिकार क्या है किस तरीके से वो निसुल को विधिक सहायता प्राप्त कर सकता है जो हमारा वंचित वर्ग है गरीव वर्ग है जो हासे पर खड़ा हुआ है जिसे कानून की जानकारी नहीं है और अगर जानकारी है शाजापुर जन्पत की ग्राम पंचायत पर और में इन दिनों बंदरों ने काफी आतंक मचा रखा है अंधेरों से परिशान होकर करणी सेना के जला अध्यक्ष अजय परमार ने जलाधिकारी से प्रारतना पत्र देते हुए बंदरों को पकड़वारे की गोहार लगाई है दरसल अजय परमार ने राम नेला ग्राउंड में एक सभग आयोजन किया था जिसमें लोगों से एकत्रित होने के लिए जागरुप किया गया सैकडों की संख्या में एकत्रित हुए ग्रामीरों ने जिलाधिकारी के आदेशों के बाद एकत्रित होकर आपसी सही योग मनाने का निर्ड़िया है समस्या से निजात दिलाने के लिए प्रार्थना पत्र में अजय परमार ने बताया कि आए दिन बंदरों के आतंक से कई संख्या में ग्रामी लोग परिशान हो रहे हैं आई दिन गाउं को समीब हो रही सबसी की खेती को चौपट कर रहे हैं तो वही महिलाओं के कानों से कुंडल नोच लेते हैं तो वही सबसी लेकर बाजार से कोई आए तो उसकी सबसी भी छीन लेते हैं कि अगराम पंचाइद प्रवर में बंदों का बहुत ज़्यादा आतंक है क्योंकि यहां पर बंदर फसल नुक्सान करें तब तो सीमित है फसल के साथ साथ यहां लोगों के सरीर जो भी है जानमाल की हान कर रहे हैं यहां पर लोगों को छट से गिरा रहे हैं हाथ पर टूट हैं किसी का कूला तूट रहा है कही ना कहीं आपाहिच कर रहे हैं बंदर हालो मैं बरतंतर सी सर्मा पर और से एक उमेश नाम की ड्राइबर थे उन्होंने हमें काड़ दिया था बंदर पकड़वाने वाली टीम मत्हुरा की है तो हमने उनके बारे में जानकारी की तो उने क काड़ लेकर के हमने पूरे गाओं में काड़ भैला दिया हमने की बंदरों से बहुत बड़ी दिक्कत है हमारे लड़के को जांग पर काट लिया कम से कम तीन वहीना बच्चा परेसां रहा क्योंकि कोई दिसा बखाए संभल में जिशने ईद मिलादुन भी त्योहार को लेकर बैठक का आयोजन किया गया वही से बैठक में कोरोना गाइडलाइन्स के साथ फेस्टिवल मनाय जाने को लेकर सहमती बनी त्योहार आपसी भाईचारे के साथ मनाया जाएगा इस पर भी सहमती बनी उत्तरप्रदेश की खबरों में फिलहा लेता ही आप बने रहेए प्राइम टीवी के साथ झाल